नमस्कार दोस्तों, welcome to Sarkar Study Waves Education. चलिए यहाँ पे हम बात करने वाले हैं Decision Making Statement के अंतर्गत if else if ladder statement. मतलब ये इफ़ का ही एक पार्ट है जिसके अंतर्गत आपको एक सिंपल इफ़ मिल जाता है जिसके बारे में हमने बात की है। एक मिल जाता है आपको if else, उसमें भी हमने एग्जाम्पल के रूप में देख लिए। अब तीसरा मिल जाता है आपको if else if ladder statement. ठीक है, तो होता क्या है, मान लो आपको एक कंडीशन पर काम करना है तो सिंपल इफ़, अगर दो कंडीशन पर काम करना तो if else, परंतु दो से अधिक कंडीशन पर काम करना तो आपको Ladder statement यहाँ पे ज़रूरत होती है। कैसे, उदाहरण के लिए आपने जब कंडीशन स्टार्ट किए, हम मान लेते हैं कि आपने परसेंटेज लिए और परसेंटेज को मान लो यहाँ पे 75 ले लिए, तो यहाँ पहली कंडीशन में चेक किया जा रहा है कि अगर 75 है या उससे बड़ा है तो स्टेटमेंट पहली रन हो जाए। अब रन होने के बाद क्या हो, अगली स्टेटमेंट में जाएगा क्या? नहीं, जब सही हो जाएगी तो आगे जो है बॉडी मतलब जो है आपका एंड हो जाएगा प्रोग्राम। परंतु अगर ये स्टेटमेंट गलत होती है तो गलत होने की कंडीशन में यहाँ पे आता है, कहाँ, कंडीशन 2 में। यहाँ चेक किया जाएगा कि 60 से बड़ा है या बराबर, तो स्टेटमेंट इसको रन करके आउटपुट दे देगा और जो प्रोग्राम है उससे बाहर चला जाएगा लूप से। उसके बाद देखिए अगर ये कंडीशन गलत है तो यहाँ पे आएगा और तीसरी स्टेटमेंट रन कराएगा। अब ये भी गलत है तो एल्स वाली कंडीशन यहाँ पे रन हो जाएगी। तो इस प्रकार से मल्टीपल कंडीशन है, तब काम आता कौन सा, if else if ladder statement. तो इसका सिंटेक्स भी आप देख सकते हैं, जैसे इफ़ पहली कंडीशन अगर सही है तो स्टेटमेंट वन रन, रन होगी, नहीं तो Else IF के साथ में दूसरी कंडीशन चेक की जाएगी, अगर ये सही है तो ये रन होगी। ऐसे ही तीसरी, चौथी, पांचवी कंडीशन ऐसे चेक कर सकते हैं मल्टीपल, पर आखिरी में हमको लास्ट कंडीशन को एल्स लगाकर यहाँ प्रिंट करना होता है जब ये सारी कंडीशन गलत होती है तब। ठीक है, तो इसके लिए हम प्रोग्राम बनाकर देखते हैं। तो आप प्रोग्राम का यहाँ पे आउटपुट भी देख सकते हैं। आ, क्लास लिए और यहाँ हमने जो है फंक्शन लिए। हमने एक नंबर इनपुट करा है जिसका नाम है नंबर, और नंबर को दे दिया 25। 25 स्टोर हो गया नंबर में। अब नंबर को हम चेक कर रहे हैं कि नंबर छोटा है कि 10 से, तो अगर छोटा है तो ये वाला आउटपुट आ जाए, नहीं तो मतलब Else IF number बड़ा है, मतलब नंबर छोटा है 20 से तो ये आउटपुट आ जाए। Else IF number छोटा है थर्टी के तो ये कंडीशन सही होगी तो आउटपुट भी हमारा यही आएगा, मतलब number is between twenty and twenty nine। क्यों? क्योंकि 25 है। और अगर ये तीनों गलत होती है तो एल्स वाला जो है हमारा स्टेटमेंट रन हो जाएगा, क्योंकि नंबर is 30 और मोर, मतलब 30 हो सकता है या 30 से बड़ा हो सकता है। चलिए इसको हम हल करके देखते हैं, मतलब इंटेलिजे आइडिया में चलते हैं, हमारी आईडी में, और आईडी में चलते हैं। हम यहाँ पे एक न्यू क्लास बनाते हैं, न्यू क्लास में चलते हैं और यहाँ पे हम जो है if else ladder करके एक क्लास बना लेते हैं, एंटर करते हैं, हमारी क्लास बन चुकी है। और हम सीधे यहाँ पे चलते हैं और एक फंक्शन बना लेते हैं। हम थोड़ा सा इसको बड़ा कर लेते हैं ताकि देखने में आसानी हो। पब्लिक स्टैटिक वाइड मैन और ब्रैकेट लगा के हम लेते हैं एक स्ट्रिंग, और उसके बाद हम जो है ए आर जी एस ऐसे करके एंटर करते हैं।
अब यहाँ आपको जो है कंप्लीट रूप से काम शुरू करना है। जैसे हम ले लेते हैं यहाँ पे कि भाई एक फ्लोट, फ्लोट हम परसेंट ले लेते हैं, फ्लोट करके हम अलग एग्जांपल बना के देखते हैं। फ्लोट परसेंट, और परसेंट को हम सीधे दे देते हैं क्या, मान लो हमने दे दिए सेवेंटी फाइव, सेवेंटी फाइव दे दिए। उसके बाद हम चेक कर लेते हैं क्या, इफ़, इफ़ करके हमने चेक करा है, अगर जो परसेंट है, मान लो हमने परसेंट लिए, परसेंट बड़ा है बराबर किसके, सेवेंटी फाइव के, तो क्या होना चाहिए, यहाँ पे होना चाहिए कि जो स्टेटमेंट है कौन सी, system dot out dot print L N, इसमें हमको प्रिंट हो जाना चाहिए ग्रेड ए। हम अपने मन से यहाँ प्रिंट कर सकते हैं ग्रेड ए, और बाहर आके हम लिखेंगे अगर ये कंडीशन सही है तो, जैसे परसेंट बड़ा है या बराबर सेवेंटी फाइव के, तो कंडीशन सही होने पे स्टेटमेंट कौन सी रन होगी, ये वाली ग्रेड ए। पर क्या हमेशा यहाँ सेवेंटी फाइव होगा क्या, नहीं, यहाँ कम भी हो सकता है। मान लो यहाँ पे सिक्सटी नाइन हो गया, तो क्या सेवेंटी फाइव से कम है कि नहीं, बिल्कुल है। तो यहाँ हम लगाएंगे क्या, if else, ठीक है, यहाँ Else if लगाएंगे, सॉरी Else if, इस प्रकार से हम लगाएंगे, ब्रैकेट शुरू करें और फिर परसेंट हम चेक कराएंगे, परसेंट को बड़ा है या बराबर कर लिए किसके, भाई सिक्सटी के कर लिए। तो यहाँ पे क्या होना चाहिए, यहाँ पे होना चाहिए कि जो सिक्सटी है या सिक्सटी से बड़ा है तो system dot out dot print L N में क्या आना चाहिए, system dot out dot print L N में आना चाहिए कि जो ग्रेड है वो हो जाए बी, क्या हो जाए, ग्रेड बी हो जाए, और यहाँ लगाओ सेमी कॉलन, फिर बाहर निकलो। अगर यहाँ सिक्सटी नाइन है तो ठीक है, पर कोई दिक्कत नहीं, यहाँ पे फिफ्टी फाइव भी तो हो सकता है। तो यहाँ पे फिर से हम लगाएंगे क्या, Else if, और ब्रैकेट शुरू करके फिर से हम परसेंट चेक कराएंगे, और उसके बाद हम बड़ा है या बराबर किसके, भाई फिफ्टी के हो सकता है, और यहाँ हम जो है एंटर करेंगे। इस आउटपुट को थोड़ा अभी बंद कर देता हूँ मैं, ताकि रन करते समय हम देख लेंगे। फिर हम लगाएंगे system dot out dot print L N, और यहाँ हम करेंगे क्या, ग्रेड सी। अब ग्रेड बहुत हो गया, ग्रेड सी तक तो ठीक है, ग्रेड डी नहीं बनवाएंगे हम, और हम लिख देंगे सीधे यहाँ पे एक एल्स कंडीशन। मतलब जब भी लास्ट कंडीशन हमको प्रिंट करना होता है, स्टेटमेंट प्रिंट करना होता है, तो उसको एल्स के साथ ही करते हैं। Else if else if कब लगाते हैं, जब आपको चेक करना हो कंडीशन को, पर बिना चेक करे आपको आउटपुट देना है तो आप एल्स लगा दो, system dot out dot print L N, और यहाँ आप लिख दोगे ओनली पास। भाई सिंपल सी बात है, मतलब जब ग्रेड नहीं बना तो ओनली पास कर दो, या आप ग्रेड डी कर सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं, आपको जो उचित लगे वो आप यहाँ पे कर सकते हैं। आगे हम और इसके बारे में डिटेल में चर्चा करेंगे जब फाइनल हम जो है इसमें मार्कशीट में काम करेंगे या अदर कोई एग्जांपल के रूप में हम देखने वाले हैं। तो ये बेसिक रूप से हमने यहाँ पे टाइप कर लिए। अब हम जो है यहाँ पे रन करते हैं। रन करोगे तो रन करने के बाद आप देखोगे यहाँ पे, तो रन करके देखेंगे। चलिए मैं इसको जो है ये रन वाली जो विंडो है इसको साइड में कर लेता हूँ। देखिए यहाँ पे आप देखोगे तो प्रोग्राम वाली विंडो एक तरफ हो गई और रन वाली विंडो अलग हो गई। देखिए यहाँ ग्रेड सी आया, क्या आया, ग्रेड सी।
ग्रेड सी क्यों आया बताइए मुझे, क्योंकि यहाँ देखिए आपको 55 मतलब जो है इनपुट दिया था, और ग्रेड सी में देखिए यहाँ 50 या 50 के बड़ा यानी कि ग्रेड सी। अगर हम इसको बड़ा कर देते हैं, मान लो 69 कर देते हैं और फिर हम कराते हैं इसको रन, जैसे हमने रन कराए तो रन करने के बाद आप देखोगे तो यहाँ ग्रेड बी आ गया। क्यों? क्योंकि देखिए ये आपको 60 के ऊपर देखने को मिलेगा और 75 से छोटा। मान लो 80 करा जाए तो 80 करेंगे तो रन होकर देखिए यहाँ पर ग्रेड ए आ जाएगा। तो इस प्रकार से आपको मल्टीपल यानी कि दो से अधिक अगर कंडीशन पर काम करना है तो उसके लिए स्टेटमेंट प्रिंट कराने के लिए क्या लेते हैं हम, if else if ladder statement यहाँ पे उपयोग करते हैं। तो इसके लिए देखिए आपको जो है मैंने एग्जांपल भी समझाया। आप सिंपल आप एक प्रकार से क्या बना सकते हैं, आप मार्कशीट बना सकते हैं। तो नेक्स्ट जो प्रोग्राम रहेगा वो रहेगा हमारा मार्कशीट वाला, ठीक है। मार्कशीट बनाकर देखेंगे, फिर नेस्टेड इफ बनाकर देखेंगे हम, उसके बाद हम आगे की जो हमारी Control Statement है उनके बारे में क्लिक करके डिस्कस कर लेंगे। तो ये आपको समझ में आ गया होगा if else if ladder statement. अगर इसमें कोई डाउट है या कोई भी दिक्कत है तो आप मुझे कमेंट बॉक्स में बता सकते हैं, ठीक है। और वीडियो को लाइक ज़रूर करें और वीडियो को अपने दोस्तों के साथ शेयर ज़रूर करें। मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में, तब तक के लिए जय हिंद।